Friends, Radha ki rasoi channel में आप सबका वेलकम है। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तो हमने ऑलिव ऑयल में अभी लाल मिर्च, जीरा और प्याज प्याज का छोंक दिया है। प्याज हल्के से नरम हो जाए, फिर हम इसमें आलू डालेंगे। थोड़ा सा आलू को नरम करेंगे, उसके बाद हरा छोलिया डालेंगे इसमें। ये फ्रेंड्स मैंने लस्सी ली है, दही और लस्सी मिक्स करके लिए फ्रेंड्स। इसमें मैं बेसिक मसाले सारे इसमें ऐड कर रही हूँ। नमक, मिर्च, हल्दी, बेसन, सूखा धनिया। फ्रेंड्स हम बनाने जा रहे हैं आज हरा छोलिया की कढ़ी। तो अब कढ़ी सबको अच्छी लगती है, तो इस तरह से मैंने मसाले मिक्स किए हैं। और जो हमने जो छोंक तैयार उसके अंदर हमने वो बेसन वाला सारा घोल लस्सी वाला हमने डाल देना है इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी कढ़ी कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही टेस्टी लग रही है, खुशबू अच्छी आ रही है। अब इसका हम पंजाबी तड़का छोटा सा तैयार करेंगे। उसके हम बीच में अब ऑयल डाल के बीच में जीरा, थोड़ी सी लाल मिर्च, कसूरी मेथी, हरा धनिया। ये छोंक छोटा सा हमने तैयार किया है कढ़ी के ऊपर देने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी पंजाबी कढ़ी बहुत ज़बरदस्त लग रही है फ्रेंड्स, बहुत क्या खुशबू आ रही है। इस तरह से झटपट से बनने वाली ये कढ़ी है हमारी, बिना पकौड़ों वाली। तो ये इस तरह से हमारी कढ़ी तैयार हुई। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। Okay, bye bye, Radhe Radhe.